Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ में summer make up look share करने वाली हूँ, जो कि बहुत ही easy and affordable makeup products के साथ में मैंने किया है। तो सबसे पहले यहाँ पर अपने फेस को मैंने क्लीन कर लिया है बेबी वाइप से एंड उसके बाद में यहाँ पर मैंने टोनर यूज़ किया है गुड वाइब्स का। तो टोनर बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, समर में तो स्पेशली बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि टोनर से हमारी स्किन एकदम फ्रेश फील करती है और पोर्स भी मिनिमाइज़ हो जाते हैं। एंड उसके बाद में यहाँ पर मैंने गुड वाइब्स का ग्रीन टी मॉइस्चराइज़र यूज़ किया है। ये बहुत ही light weight and oily skin के लिए मॉइस्चराइज़र है। तो नेक्स्ट जो वीडियो होगी वो इसी प्रोडक्ट के ऊपर होने वाली है कि ये प्रोडक्ट कैसा वर्क करती है। तो फ्रेंड्स, वीडियो का रिव्यू देखना चाहते हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। एंड यहाँ पर मेरे लिप्स को मैंने मॉइस्चराइज़ करने के लिए बायोटिक की लिप बाम यूज़ करी है, जिसका रिव्यू मेरे चैनल पर अवेलेबल है। एंड उसके बाद में अपने पोर्स को श्रिंक करने के लिए मैंने यहाँ पर कलर बार का प्राइमर यूज़ किया है। बहुत अच्छा प्राइमर है। इस प्रोडक्ट का रिव्यू मेरे चैनल पर अपलोड है, आप जाके देख सकते हो, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। तो यहाँ पर प्राइमर को मैंने डैबिंग मोशन में एंड सर्कुलर मोशन में अपनी स्किन में अच्छे से लगा दिया है, जिससे कि मेरे जो भी पोर्स हैं वो मिनिमाइज़ हो जाए। एंड अब यहाँ पर मैंने स्किन में कलर करेक्शन करने के लिए, लाइक जो भी डार्क स्पॉट्स हैं, डिसकलरेशन है, उन सबको कट करने के लिए मैंने यहाँ पर एन वाई बी का करेक्टर यूज़ किया है, ऑरेंज कलर करेक्टर यूज़ किया है। तो जहाँ पर भी मुझे डार्कनेस है, डार्क सर्कल्स है, वहाँ पर मैंने इसे लगा दिया है और अपनी फिंगर से ही मैं इसे ब्लेंड कर दूँगी। फिंगर से भी फ्रेंड्स ब्लेंडिंग बहुत अच्छी होती है, क्योंकि हमारी स्किन की जो गर्माहट होती है ना, उससे मेकअप प्रोडक्ट्स बहुत ही अच्छे से ब्लेंड होते हैं। एंड यहाँ पर स्किन को इवन करने के लिए कंसीलर यूज़ किया है स्विस ब्यूटी का। तो इसे मैं फिंगर से ही ब्लेंड कर दूंगी। एंड आप देख रहे हो कितना इजीली हमारी फिंगर से भी ब्लेंड हो जाता है, तो कोई टेंशन नहीं है। अगर आपके पास में ब्यूटी ब्लेंडर ना हो तो भी आप इस तरह से अपने मेकअप को ब्लेंड कर सकते हो। एंड अभी समर है एंड मेरी ऑयली स्किन है, आपकी भी ऑयली स्किन है तो आप यूज़ कर सकते हो मेबलिन का 24 four hour super stay long wear foundation. ये बहुत अच्छा फाउंडेशन है एंड इस प्रोडक्ट का रिव्यू भी मेरे चैनल पर है, तो आप जाके देख सकते हो। मोस्टली प्रोडक्ट के रिव्यू आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे जो मैं यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पर डॉट्स करके मैंने इसे कफ्स एंड लैशेज़ के फाउंडेशन ब्लेंडिंग ब्रश से मैं इसे ब्लेंड कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एक बात ध्यान में रखनी है कि आपको इस फाउंडेशन को, जैसे मैंने एक ही बार में अपने पूरे फेस पे डॉट करके लगा दिया ना, आपको ऐसे नहीं लगाना है। आपको थोड़ा-थोड़ा अपने फेस के एरिया में इसे लगाते जाना है एंड इसे ब्लेंड करते जाना है, क्योंकि वरना इसकी ब्लेंडिंग करना बहुत मुश्किल हो जाएगी। ये बहुत ही क्विकली ड्राई हो जाता है। मुझे भी काफ़ी प्रॉब्लम हो गई थी, इसलिए मैंने आपके साथ में शेयर किया कि आप इसे एक साथ में अपने फेस पर लगा के ब्लेंड मत करना। एंड अब यहाँ पर बिल्कुल थोड़ी सी अपने फेस पे हाईलाइटिंग करूँगी एंड इसके लिए मैंने सेम उसी कंसीलर का यूज़ किया है। मेरी कोशिश है कि मैं कम से कम मेकअप प्रोडक्ट्स को अपने फेस पे लगाऊं, क्योंकि समर में जितना लेस प्रोडक्ट हम यूज़ करते हैं हमारा मेकअप उतना ही अच्छा एंड लॉन्ग लास्ट करता है। तो यहाँ पर मैंने बहुत ही कम क्वांटिटी में सब कुछ यूज़ किया है। आपने देखा था कि फाउंडेशन पे मैंने सिर्फ एक पंप यूज़ किया था अपने फेस एंड नेक के लिए। आपको अपने नेक को बिल्कुल नहीं भूलना है, उसे भी कवर करना है।
तो ये मेकअप लुक जो है ना, ये बहुत ही ईजी एंड बहुत ही सिंपल सोबर सा मेकअप लुक है, जो कि अगर आप office going girl हैं तो भी वेयर कर सकती हैं। अगर आपके office में कोई पार्टी है या फिर आपके कॉलेज में कोई पार्टी है तो भी आप इस मेकअप लुक को बहुत ही ईजिली कर सकते हो। कुछ भी बहुत ज़्यादा नहीं है इसमें, बिल्कुल सोबर मेकअप है। तो यहाँ पर अपने फेस को, अपने मेकअप को सेट करने के लिए मैंने बेकिंग करी है। बेकिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है समर में तो स्पेशली बहुत ज़रूरी है, तो अच्छे से हमें बेकिंग कर देनी है। और यहाँ पर मैंने अपनी आईब्रोज़ को फील करने के लिए आई शेडो पैलेट का ही यूज़ किया है एंड बहुत ही बेसिक सा मैं आई मेकअप करूँगी, अपनी क्रीज लाइन बनाऊँगी एंड आउटर कॉर्नर पर वर्क करूँगी। बिल्कुल इजी आई मेकअप किया है, ओनली टू शेडोज़ यूज़ किए हैं, एक कलर यूज़ किया है एंड सेकंड शिमर यूज़ किया है। तो आप अपनी ड्रेस के अकॉर्डिंग जैसा भी आई मेकअप करना चाहो ना कर सकते हो। ये बहुत ही ईजी एंड क्विकली होने वाला आई मेकअप है। तो यहाँ पर अब मैं जो भी एक्स्ट्रा पाउडर था ना उसे हटा दिया है एंड सेम वही हमने लोअर लैश लाइन पर आई मेकअप किया है एंड यहाँ पर काजल लगा दिया है। लुक ऑलमोस्ट कंप्लीट होने वाला है एंड जो भी एक्स्ट्रा पाउडर था ना उसे हम हटा देंगे। और ब्लशर के लिए मैंने यहाँ पर शिवाना की ब्लशर पैलेट यूज़ करी थी। बिल्कुल हल्का सा ब्लशर लगाएंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा ब्लशर ना समर में अच्छा नहीं लगता है। लाइट कॉन्टोर कर दूँगी मैं अपने फेस को। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि मेकअप कितना नेचुरल लग रहा है, कुछ भी ऐसा नहीं लग रहा है कि बहुत ज़्यादा मैंने अपने फेस पे लगा दिया है। एंड सीरियसली जब आप इस तरह से मेकअप करोगे ना तो आपका भी मेकअप कुछ इसी तरीके से बिल्कुल सिंपल लगेगा। और यहाँ पर बिल्कुल नेचुरल अपने फेस को ग्लोइंग बनाने के लिए मैंने स्विस ब्यूटी की हाइलाइटर पैलेट यूज़ करी है और बिल्कुल हल्का सा अपने फेस पे हाइलाइटर लगाऊंगी। फेस के जो भी हाई पॉइंट्स हैं सिर्फ वहाँ पर, पूरे फेस पर हाइलाइटर नहीं लगाना होता है, सिर्फ जो हाई पॉइंट्स होते हैं ना वहाँ पर ही हमें हाइलाइटर लगाना होता है। तो आइज़ के इनर कॉर्नर ब्रो बोन्स पर भी मैं हाइलाइटर लगा दूंगी एंड यहाँ पर मेबलिन का मस्कारा मैंने यूज़ किया है, अच्छे से मस्कारा की कोटिंग कर देंगे। और जो लिप बाम मैंने लगाई थी ना उसे मैंने टिश्यू से रिमूव कर दिया है क्योंकि यहाँ पर मैं कोई भी लिक्विड मैट लिपस्टिक यूज़ नहीं कर रही हूँ। एक लिप क्रेयॉन का यूज़ किया है जो कि बहुत ही अच्छा शेड लगता है मुझे। ये फेसेस के लिपस्टिक है और ये जो शेड है ना ये बहुत अच्छा लगता है। आप देख सकते हो कि कितना नेचुरल लग रहा है, बिल्कुल कुछ भी ज़्यादा नहीं लग रहा है फेस पे। तो फ्रेंड्स आप ऐसा मेकअप लुक ट्राई कर सकते हो, आपको भी ज़रूर पसंद आएगा। और आपने देखा मैंने कितने अच्छे and affordable makeup products use किए हैं और कम से कम मेकअप प्रोडक्ट्स के साथ में मैंने ये मेकअप लुक क्रिएट किया है। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आई हो एंड मेकअप लुक पसंद आया हो, आपके लिए हेल्पफुल रहा हो, तो प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को ज़रूर लाइक करना एंड मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना इसी तरह के और भी वीडियोस देखने के लिए। और आप समर में इस तरह का मेकअप लुक करेंगे ना तो आपका मेकअप ख़राब भी नहीं होगा और बहुत ज़्यादा देर तक लॉन्ग लास्ट भी करेगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ।